हेलो दोस्तों, मैं हूं आपके साथ नम्रता। अमेजन प्राइम वीडियो की शानदार वेब सीरीज में से एक मिर्जापुर का दूसरा सीजन 23 अक्टूबर को रिलीज हुआ। एक बार फिर से कालीन भैया, guddu pandit, गोलू सहित सभी कलाकारों ने सीरीज के सभी 10 एपिसोड्स में जान डाल दी। कलाकारों ने हर किसी को अपनी एक्टिंग से हैरान कर दिया है। चलिए आज आपको बताते हैं Mirzapur 2 के इन एक्टर्स की Net worth कितनी है। pankaj tripathi. सबसे पहले बात कालीन भैया यानी pankaj tripathi की। Pankaj Gangs of Wasseypur, Newton, Masaan, Gurgaon, Gunjan Saxena जैसी फिल्मों में काम कर चुके हैं। बता दें पंकज ने हाल ही में सी फेसिंग हाउस खरीदा है मड आइलैंड में, जिसकी कीमत करोड़ों में है। इसके अलावा pankaj tripathi की रियल एस्टेट में प्रॉपर्टीज हैं जिनकी कीमत लगभग 16 करोड़ रुपए है। लग्जूरियस घर के अलावा pankaj tripathi के पास Mercedes Benz E200, Toyota Fortuner, Mercedes जैसी महंगी गाड़ियां हैं। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो पंकज एक फिल्म के लिए 3 से 4 करोड़ रुपए चार्ज करते हैं। वहीं ब्रांड एंडोर्समेंट्स के लिए वो 1 से 2 करोड़ रुपए लेते हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक वो 40 करोड़ रुपए के मालिक हैं। Divyendu sharma, king of Mirzapur Munna Tripathi का दमदार रोल प्ले करने वाले Divyendu sharma ने अपने करियर की शुरुआत प्यार का पंचनामा जैसी सुपरहिट फिल्म के साथ की थी। इसके अलावा वो बत्ती गुल मीटर चालू, टॉयलेट एक प्रेम कथा जैसी फिल्मों में भी नजर आ चुके हैं। 37 साल के दिव्येंदु के पास तकरीबन 14 करोड़ की संपत्ति है। वो एक फिल्म में काम करने के लिए 1.5 करोड़ रुपए चार्ज करते हैं। वहीं इसके अलावा वो कई एड्स में भी नजर आ चुके हैं। ali fazal, इस वेब सीरीज में ali fazal ने guddu pandit का किरदार निभाया है। अली bollywood के साथ साथ इंटरनेशनल फिल्मों में भी काम कर चुके हैं। अली ने फुकरे, खामोशियां, हैप्पी भाग जाएगी, प्रस्थानम और विक्टोरिया एंड अब्दुल जैसी फिल्मों में काम किया है। बता दें अली के पास बांद्रा में एक फ्लैट है जिसकी कीमत करोड़ों में है। इसके अलावा उनके पास कुछ प्रॉपर्टीज हैं। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो अली के पास कई महंगी गाड़ियां भी हैं जिनकी कीमत करोड़ों में है। वहीं वो एक फिल्म के लिए लगभग 80 लाख से 1 करोड़ रुपए तक चार्ज करते हैं। ali fazal लगभग 23 करोड़ रुपए के मालिक हैं। Vikrant Massey, टीवी से लेकर फिल्मों के जरिए हर किसी को एंटरटेन करने वाले Vikrant Massey भी मिर्जापुर का अहम पार्ट रहे हैं। उन्होंने इस सीरीज में बबलू भैया का रोल प्ले किया था जिसकी काफी तारीफ हुई थी। वहीं उन्होंने रणवीर सिंह की फिल्म लुटेरा से bollywood में अपने करियर की पारी शुरू की थी। इसके अलावा वो छपाक, दिल धड़कने दो, हाफ गर्लफ्रेंड और कार्गो जैसी फिल्मों में भी नजर आ चुके हैं। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो विक्रांत एक फिल्म के लिए लगभग 1 करोड़ रुपए चार्ज करते हैं। उनकी Net worth लगभग 11 करोड़ रुपए है।
shweta tripathi. Mirzapur में गोलू का किरदार निभाने वाली shweta tripathi को लोगों ने इस सीरीज में काफी पसंद किया है। वो एक्टिंग के लिए हर तरफ से तारीफ पा रही हैं। इससे पहले वो मसान और हरामखोर जैसी फिल्मों में भी काम कर चुकी हैं। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो shweta tripathi की कुल Net worth 8 करोड़ रुपए है। isha talwar. मिर्जापुर में मुन्ना भैया की बीवी और यूपी के सीएम का किरदार निभाने वाली एक्ट्रेस isha talwar ने अपनी एक्टिंग से हर किसी का दिल जीता है। इन दिनों हर तरफ उनकी चर्चा है। मलयालम फिल्म से अपने करियर की शुरुआत करने वाली ईशा ने ट्यूबलाइट फिल्म में एक छोटा सा रोल प्ले किया था, लेकिन सैफ की कलाकंदी के जरिए उन्होंने bollywood में सही मायने में डेब्यू किया था। साल 2019 में वो आयुष्मान के साथ आर्टिकल 15 में भी नजर आई थी। फिल्मों के साथ साथ ईशा ने कई एडवर्टाइजमेंट्स में भी काम किया है, जिसके जरिए वो अच्छी खासी कमाई करती हैं। रिपोर्ट्स की माने तो isha talwar 14 करोड़ की मालकिन है। तो ये थी मिर्जापुर के स्टार्स की Net worth. वैसे आपको हमारी ये स्टोरी कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं और हाँ, bollywood से जुड़ी खबरों को जानने के लिए हमारे साथ बने रहें।